सिम कार्ट पर लिखे इन कोट्स का क्या मतलब होता है और आज आप एक इंसानी टूथ को माइक्रोस्कोप से देखने वाले हैं साथ आज आप एंट्स के दौरा प्रेड्यूस की जाने वाली दो बेदी यूनिक साउंड को भी सुनने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं बेदी साफ सोर से ये देख सकते हैं कि उपर से काफी जादे स्मूथ दिखने वाला टूथ असल में कुछ इस तरीके से काफी जादे रफ होता है और इसी रफनेस के कारण जब भी हम फूट को चबाते हैं तो वो हमारे मूं में एक तरीके से डैलूट सा हो जाता है तो कि आपको पता है कि जब भी कोई भी वूट पैकर किसी भी पेड़ की वूट पर अपनी चोंस से होल करने के लिए हिट करती है तो पेड़ के तने के साथ साथ उसकी बॉड़ी पर भी कुछ इस तरीके से काफी बड़े अमांट में एक अपोजिट फोर्स लगता है जिसे सि ही रेकॉर्ड किया जा सकता है और इसी वाइबरेशन और फोर्स को सेहन करते हुए ही उसे अपना काम करना पड़ता है और हमें कुछ ऐसा लगता है कि ये बर्स चुटकी बजाते ही बेयादी आसानी से इस काम को कर लेती है लेकिन हकीकत कुछ और ही है fact number 21 दोस्तों आपने बहुत सारे ऐसे rainbows को तो जरूर देखा होगा जो कि बारिश के बाद घंटों तक आसमान में बने रहते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आगर इस दुनिया का वो rainbow कौन सा था जो कि अभी तक सबसे लंबे समय तक बना रहा and most important कि आपने उस rainbow को दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो rainbow देख रहा है वो 30 November साल 2017 को ताइवान के ताइपे में बना था and according to Guinness World Record ये अभी तक सबसे ज़ादा लंबे समय तक बना रहने वाला rainbow है जो कि 8 घंटे और 58 मिनेट तक लगातार कुछ इस तरीके से आसमान में दिखता रहा तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहदी लाजवाब तो जारूर देखा है Fact No.20 एक एंट दूसरी एंट को ये बताती है कि उसे कॉलोनी के बाहर फूड मिला है आप दोस्तों बात करते हैं उस साउंड की जिसे खतरे के तर्ज पर प्रेड्यूस किया जाता है तो आप ये कह सकते हैं कि अभी अभी आपने कुछ बेहदी रोयर तो ज़रूर सुना है पता है कि जो आइफिल टावर है ये सिंगल नहीं बलकि शादी शुदा है चकरा गए ना लेकिन ये सच है असलने दूसरों बहुती कम लोगों को ये मालूम होगा लेकिन एक अमेरिकन कॉमपेटेटिव आर्चर एरिका एया के दौरा साल 2007 की कमिटमेंट सेरिमेनी के दौरन आइफिल टावर से शादी की गई थी और इसी के बाद से ही इनका अब पूरा नाम एरिका एया आइफिल है मतलब सही ही है इंडिया में लोगों को अच्छी वाइफ नहीं मिल रही और फ्रेंस में टावर्स तक की शादी हो रही है क्या आपको बता है कि जिपैन में हर साल आक्टूबर के महीने में पैंटू नाम की फेसिबल को भी सेलिबरेट किया जाता है जिसमें मा की लोग कुछ इस तरीके से अजीब से एटायर में तयार होकर खुद को गंदे गटर में डोपा कर सड़कों पर घूमते हैं साथी साथ वो अपने सामने पढ़ने वाले छोटे बच्चों और लोगों पर भी कुछ इस तरीके से उस गटर की कीचर को भी लगाते हैं असल में दूसरे उन लोगों का कुछ ऐसा मानना है कि ऐसा करने से वो इविल स्पिरिट को अपने एरिया से डरा कर भगाने के साथ साथ दूसरे लोगों के लिए भी गुड लग को लेकर आएंगे और यही वो कारण है जिसके चलते हुए इस फैस्टिवल को दुनिया के सबसे ज़ादा अजीब हो गरी फैस्टिवल में से भी एक फैस्टिवल माना जाता है अब आप मुझे एक कमेंट करके जरूर बताईएगा कि अगर आपके मुँपर कुछ इस तरीके से कोई गंदिगी लगाए तो आप उसका क्या हाल करेंगे दूसरे सीरीज में मैंने आपको बहुत से ऐसे ऐनिमल्स दिखाए हैं जो कि मैटिंग से पहले बेदी अजीब सी साउंड को प्रेडियूस करते हैं लेकिन बाद अगर जिराफ की की जाया तो यहां तो वो अपनी गर्दनों के पैंचे ही लड़ाते हैं नहीं समझे तो चलिए समझाता हूँ दोस्तों अभी आपकी स्क्रीम पर आपको जो वीडियो क्लिप दिख रही है उसमें दो मेल जिराफ के दौरा मैटिंग के लिए फाइट करता हुआ देखाया जा रहा है क्या आपको पता है कि USA और आस्ट्रेलिया में VIP पेशेंट्स को एक सिटी से दूसरी सिटी जल्दी भेचने के लिए कुछ इस तरीके की रेल एम्बुलेंस का इस्टमाल किया जाता है एंड ओनिसली इसे देखने के बाद बहुत से लोग बोलेंगे कि वास्तम में ये कंट्री इस तो फ्यूचर में जी रहे हैं लेकिन क्या आपको पता है कि ये टेकनोलोजी भी फ्यूचर की नई बलकि साल 1961 की है असलमें दूसर साल 1961 में ब्रिटेन में कुछ इस तरीके के रेल वहेकल्स को बना का तैयार किया गया था जिनके तुरू VIP लोगों और पेशेंट्स को ट्रैफिक से बचा कर जल्दी से जल्दी एक जगे से दूसरी जगे कुछ इस तरीके से बढ़ा कर ले जाया जाता था लेकिन क्योंकि इस से रेलवे को काफी ज़ादा परिशानी हो रही थी तो आगे चलकर इस पूरे ही कॉंसेट को ठंडे बस्ते में डाल दिया गया लेकिन प्रिजेंट डेट में बहुसी कंट्रीज आज भी विएपी पेशेंट्स के लिए दोबारा से इन तरीके के वेहिकल्स का इस्टमाल कर रही है दोस्तों आपने कभी न कभी कुछ इस तरीके से माचिस की तीली को तो ज़रूर जलाया होगा लेकिन क्या आपने पूरे ही प्रोसेस को बेहदी यूनिक और डेटेल्ड वे में देखा है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आपको जो वीडियो कलिप दिख रही है उसमें एक मैच को जलाकर बेहदी डेटेल्ड वे में जूम करके रेकॉर्ड किया गया है जिसमें आप येदी साफसार से ये देख सकते हैं कि कैसे जब हम एक माचिस की तीली को जलाते हैं तो उसके उपर लगा मैटेरियल धीरे धीरे जल कर खत्म होता है और आपको बता है कि जो फायरफाइटर्स होते हैं वो आग बुझाने वाले पानी को और जादा गीला यानि की वेट बनाते हैं आइनो सुनने में काफी जादा अजीब सा लग रहा है तो चलिए इसको सिंपल बना देते हैं असलमने दूसरों आलमोस्ट सभी फायरफाइटर्स आग बुझाने वाले पानी में सर्फिस एक्टिव एजेंट्स को डाल कर उसके सर्फिस टेंशन को कम करते हैं जिसकी बज़े से जब उस पानी को किसी भी आबजेट की उपर थ्रो किया जाता है तो वो नॉर्मल वाटर की तुल्ला में बहुत बड़े स्केल पर फैलता है साथ ये साथ वो object भी इस water को normal water की तुला में काफी बड़े skill पर absorb करता है और यही वो कारण है जिसके चलते हुए fire fighters के दौरा इस्तमाल किये जाने वाला पानी किसी भी आग को normal पानी की तुला में काफी जल्दी बुजा देता है और हम लोगों को ये सीक्रेट पता ही नहीं होता आमेजेंग आपको बता है कि साल 1920 के आसपास USA के कैलिफोनिया में alligator form नाम के भी एक zoo को खोला गया था जिसमें बहुत से alligators को कुछ इस तरीके से छोटे बच्चों और लोगों के साथ खेलने खाने और उनको अपने उपर बैठा कर राइट कराने की ट्रेनी को दिया जाता था जिसके चलते हुए साल 1920 के आसपास ये zoo एक काफी बड़ा picnic spot भी बन गया था लेकिन क्योंकि ये आइडिया काफी जादा खतरनाक था साधी साथ alligators भी काफी जादा गुस्ते में आ जाया करते थे तो आगे चलकर लोगों की safety को ध्यान में रखते हुए इस zoo को पूरे ही तरीके से बंद कर दिया गया और ये चीज अपने आप में काफी जादा अजीब थी जहां पर इतिहास में लोग ऐलिगेटर के साथ ऐसा खेला करते थे के मानों वो ऐलिगेटर नहीं बलकि उनका कोई pet dog हो Fact number 12 क्या आपको पता है कि जब कोई भी साप काफी जादा गर्म जगह पर होता है तो उसके brain में कभी-कभी ऐसी reactions होने लगती है जिसकी वज़े से उसे fake भूंक लगने लगती है मतलब उसके शरीर को खाने की जरूरत नहीं होती है लेकिन उसका brain उसे force करता है जबरदस्ती कुछ भी खाने के लिए और उस condition में जब वो अपनी tail को देखता है तो उसका छोटा brain ये decide नहीं कर पाता है कि ये part उसी की ही body का है या फिर किसी दूसरे animal का और उस condition में वो सने कुछ इस तरीके से अपनी body को बहुत बड़े amount में stallo करके खत्म कर देता है और वास्तम में ये अजीब है जिसके हम सभी चांते हैं कि साल 1973 में mobile phone का invention किया गया था लेकिन क्या आपको पता है कि साल 1946 में भी इस दुनिया में mobile phone मौजूद थे असलन दोस्तों बहुती कम लोगों को ये मालूम होगा लेकिन साल 1946 में सबसे पहली बार ब्रिटेन में mobile phone के कुछ इस तरीके के prototype को बना का तयार किया गया था जिसको की manually adjust करके past की radio station से connect करना पड़ता था लेकिन क्योंकि ये technology radio signals पर काम करती थी तो इसकी range काफी जादा कम थी और यही वो कारण था जिसके चलते हुए mobile phone के इस prototype को आगे चलकर adopt नहीं किया गया आज आपके ही mobile phone की एक भेहदी amazing history को तो ज़रूर जाना है जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जब भी हम किसी भी speaker के थूरू किसी भी song को सुनते हैं तो उन speakers से sound की अलग-अलग frequencies निकलती हैं लेकिन क्या आपको पता है कि ये frequency एक straight line में नहीं बलकि beat के अनुसार अलग-अलग patterns में निकलती हैं अब इस चीज को अच्छे तरीके से समझने के लिए आप इस video clip को देखिए जिसमें एक simple sound producing device की उपर salt को डाल कर उस device से अलग-अलग frequencies की sound को produce किया जाता है और यही sound waves अपने pattern के अनुसार salt को भी कुछ इस तरीके से अलग-अलग patterns में convert कर देती हैं और यही चीज कहीं न कहीं हमें यह दिखाती है कि किस तरीके से अलग-अलग frequencies की sound waves अलग-अलग pattern में किसी भी device से release होती है Strange but true Fact No.9 क्या आपको बता है कि 16 March 1999 को Andes Mountain Range से researchers को अभी तक इस पूरी दुनिया की तीन सबसे जादा naturally preserved mummies मिली थी दोस्तों भी आपकी स्क्रीन पर आपको जो mummies दिख रही है वो उन्ही तीन mummies में से एक mummies है और आप ही जानकर हैरान हो जाएंगे कि इस mummies की सिर्फ skin ही नहीं बलकि internal organ के साथ साथ कुछ percentage में आज भी इनके अंदर blood preserved है असबन दोस्तों ऐसा सिर्फ इसलिए संभव हुआ क्योंकि इन तीनों ही लोगों ने अपने देहांत से से पहले काफी जादा rich protein वाले food को consume किया था साथ ही साथ इनकी body में dehydration भी इनकी मरत्यू के बाद हुआ जिसके चलते हुए 500 साल बीच जाने के बाद भी इनकी body बाहर और अंदर से बिलकुल ऐसी है कि मानो ये अभी भी एक जीवित इनसान ही हो strange but true पैक नमर 8 किसी भी healthy इनसान के दोरा सीड़ी चड़ना एक simple सा टास्क है लेकिन किसी दूसरे इनसान को अपने उपर बैठा कर चड़ाना थोड़ा सा मुश्किल और ये मुश्किल तब और जादा भड़ जाती है जब दूसरा इनसान उल्टा आपके सर पर लटक कर balance कर रहा हो नहीं समझे तो चलिए समझाता हूँ जिनके नाम कुछ इस तरीके से balance कर गे दुनिया में सबसे ज़ादा CD चड़ने का वर्ड रिकॉर्ड भी हासिल है असलमत दोसे इस वर्ड रिकॉर्ड को 29 अक्टूबर साल 2018 में पेरू में बनाया गया था और तब से लेकर आज तक बहुसे अटेंट्स करने के बावजूद भी इस वर्ड रिकॉर्ड को अभी तक कोई भी इंसान नहीं तोड़ पाया है क्या आपको बता है कि हमारी स्किन में केराटीनोसाइट नाम की भी सेल्स मौजूद होते हैं जोकि यूजली कुछ इस तरीके से एक दूसरे से कुछ दूरी पर मौजूद होते हैं लेकिन जैसे ही हमें कोई भी चोट लगती है तो यह तुरंधी कुछ इस तरीके से एक सेल्स की चैन बना कर उस चोट को उपर से पूरे ही तरीके से कवर कर लेते हैं ऐसे सिर्फ इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि उस समय कोई भी भारी बैक्टिरिया हमारी चोट का फायदा उठा कर हमारी बॉड़ी के अंदर एंट्री ना ले ले लेकिन क्योंकि यह चीज काफी चोटे स्केल पर होती है तो हम कभी भी नेकेड आई से इसे नहीं देख पाते तो एक बाद टाइम निकाल कर इन सेल्स का शुक्री आदा आदा जरूर कीजेगा क्योंकि अगर यह नहीं होते तो पता नहीं हमारे साथ क्या क्या होता Fact No.6 Fact No.5 Fact No.4 अपने बहुत से लोगों को प्लेन को हाईजेक करते हुए तो जरूर देखा होगा लेकिन क्या एक मासूम सी बिल्ली भी प्लेन को हाईजेक कर सकती है? Honestly वो ऐसा कर सकती है जिसके बाद उसने पाईलेट और क्रू मेंबर को इतना ज़ादा परिशान किया कि इस फ्लाइट की एमरजेंसी लेंडिंग ही करानी पड़ गई और ये एविएशन हिस्ट्री की अपने आप में सबसे ज़ादा अजीवबों करीब घड़ना बन चुकी है जहां पर एक प्लेन को हाईजेक सिर्फ वोसे एक बिल्ली के द्वारा ही किया गया था दूसरे सीरीज में मैंने आपको भी बताया था कि कैसे एक चाइनिस कंपनी ने अपने एमपलोईस को एंटर्टेन रखने के लिए एक चेयर लीडर को हायर किया था लेकिन क्या आपको बता है कि ये चीज सिर्फ यहीं तक इसी मित नहीं है असबन दूसरे चाइना की वुशी वुक्सी सिटी में मौझूद एक कंपनी के द्वारा अपने एमपलोईस को खुश और क्रियेटिव बनाए रखने के लिए कुछ इस तरीके से एक अलपाका एनिमल को हायर किया गया है और इस चीज को जानने के बाद मैं कंपनी से ये रिक्वेस्ट करना चाता हूँ कि ये एनिमल आपके इंजॉयमेंट के लिए रखा गया है क्रिपया इसे काट कर ना खा जाएं क्योंकि हम एक और वाइरस जहलने के मूड में बिलकुल भी नहीं है सूचना जन हिद में जारी दोस्तो यो अला फेक्ट करेंट अफेर की तोच पर है क्या आपको बताए कि अभी हाल ही मैं बारा साल की जिया राय जो की ऑक्टिज्म इस्पेक्ट्रम डिसॉडर जैसी गंभीर बीमारी से ग्रसित है उन्होंने 36 किलो मिटर की दूरी महज 8 घंटे और 40 मिनिट में तैर कर तै करके अपने नाम एक नया वर्ड रेकॉर्ड हासिल कर लिया है सच में गर्व होता है इस नन इसी परी पर सिम कार्ट पर लिखे इन कोड्स का क्या मतलब होता है असलनों दोसरों आपने भी इसस को notice तो जरूर किया होगा कि आप चाहें किसी भी operator की सिम का इस्तेमाल करते हो उस सिम की उपर कुछ इस तरीके के कोड्स लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिर सिम की उपर ये कोड करते क्या है असमन दूसर इस code को integrated circuit card ID के नाम से जाना जाता है और इन codes की मदद से किसी भी SIM को देकर भीयदी आसानी से पता लगाए जा सकता है कि ये SIM किस industry से, किस country से और country में किस location से belong करता है For an example, Telecom Industry का code 89 होता है अब क्योंकि सभी SIM इसी industry से belong करती हैं तो सभी SIM के शुरुवाती दो digit 89 होते हैं इसके बाद के दो digit country के code को represent करते हैं जैसे कि अगर SIM इंडिया का है तो इस पर 911 लिखा होगा USA का है तो इस पर 01 लिखा होगा और जर्मनी का है तो 49 ठीक इसी प्रकार आगे के दो digit issuer identification number को represent करते हैं इसके बाद के सभी digit last एक digit को छोड़ कर आपकी SIM के identification number होते हैं जिसकी वज़े से आपके account, आपकी SIM की location और SIM को country के किस state में उतारा गया था के बारे में जानकारी मिलती है यानि कि अगर आपकी SIM का कोई भी digit गलती से मिट गया हो तो इस checksum को देखकर learn algorithm लगा कर उस digit को recover किया जा सकता है So finally, अब आप यह जानते हैं कि SIM की पीछे ये course क्यों लिखे होते हैं I hope दोस्तों आज की वीडियो आपके knowledge बेलेगी होगी